चलिए आज का वीडियो में हम जानेंगे यहाँ पर, जैसा कि आप लोग सभी लोग यहाँ पर जान रहे हैं, ये एक अठहत्तर जीरो पाँच आई सी है। तो यहाँ पर सभी लोग यहाँ पर जानते हैं कि इससे क्या काम होता है और क्या इससे हम लोग यूज लेते हैं, कहाँ पर इसको यूज लिया जाता है। तो आज हम इसके बारे में नहीं बात करेंगे, आज हम एक बहुत ही अच्छा जानकारी देंगे आपको, जो कि यहाँ पर बहुत ही आप लोग के लिए वीडियो यहाँ पर मायने रखता है। अगर आप वीडियो को यहाँ पर देखते हैं तो शायद आपको कुछ यहाँ पर समझ में आ सके और शायद आप कुछ इससे अच्छा काम आप कर सकते हैं, ठीक है। और प्रॉपर तरीका से आपको यहाँ पर करके भी दिखाएंगे और क्या ये वाकई में ये सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्या है इसका यूज, किस तरीका से क्या है, तो सारा कुछ हम यहाँ पर करके दिखाएंगे, ठीक है। तो जैसे ये कहने का मतलब है, ये जो अठहत्तर जीरो पाँच आई सी है, तो सभी लोग यहाँ पर जानते हैं आप कि यहाँ पर इससे हम लोग जो है कि या तो फिर फाइव वोल्ट यहाँ से Output लेते हैं ब्लूटूथ में, या तो फिर किसी भी चीज़ में, ठीक है। एक फाइव वोल्ट यानी कि ये Output regulator ic है, ठीक है, ये रेगुलेट करता है, ठीक है। इसका काम वही है, आप बारह वोल्ट सत्रह वोल्ट इसको इनपुट करा दिए, ठीक है, बीस वोल्ट इनपुट करा दिए, ये आपको फाइव वोल्ट में Output आपको फाइव वोल्ट ही देगा, उससे बेसी आपको ये नहीं देता है, ठीक है। तो आज हम इससे लेने वाले हैं उससे ऊपर, ठीक है, फाइव वोल्ट से ऊपर। तो देखते हैं क्या ये काम करता भी है या फिर नहीं करता है। तो जैसा कि ये किस तरीक़ा से ऊपर लेंगे और क्या काम में आ सकता है वो चीज़ आपको बता दें। तो अगर आप सोच रहे हैं कि भाई ऊपर लेंगे तो कुछ दूसरा चीज़ यूज कर लेंगे, लेकिन भाई कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई ऐसा चीज़ हम लोग को चलाने के लिए चाहिए सिक्स वोल्ट सेवन वोल्ट, ठीक है, इस तरीक़ा से चाहिए, एट वोल्ट हम लोग को इस तरीक़ा से चाहिए, ठीक है। तो आप इससे जो है कि ऐसा नहीं कि यहाँ पर हम पोटेंशियोमीटर यूज कर रहे हैं या कोई ऐसा और भी चीज़ यूज कर रहे हैं, नहीं, सिर्फ इसके मदद से हम बता रहे हैं। और ये लाइट आप जानते हैं यहाँ पर ये बारह वोल्ट का लाइट है, यहाँ पर लिखा भी है, आप देख सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि सबसे पहला काम आपको एक काम करना है कि वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है कि वीडियो देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते हैं। और एक गलती और भी है दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा आप मैनेज कीजिए इसको। वो क्या है कि लोग जो है कि यहाँ पर कंप्लीट वीडियो नहीं देखते हैं, ठीक है, कंप्लीट वीडियो देखते नहीं हैं और बाद में जो है कि कमेंट करते हैं कि ये कौन सा है, क्या है, नहीं है, काम नहीं कर रहा है या जो भी है। तो भाई कहने का मतलब ये है कि जब तक आप लोग कंप्लीट वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि बीच-बीच में हम आपको क्या बता रहे हैं और क्या दिखा रहे हैं, ठीक है। जब तक आप कंप्लीट नहीं देखिएगा तो लोग करते हैं क्या है कि वीडियो को स्किप करते हैं। तो अगर आप स्किप कीजिएगा तो आपको यहाँ पर कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है, ठीक है। जब भी आप फुल वॉच कीजिएगा तो ही आपको यहाँ पर समझ में आएगा, क्योंकि आप ही जानते हैं दोस्तों बीच में हम यहाँ पर कुछ भी बोल सकते हैं, कुछ भी आपको बता सकते हैं और शायद आप उस चीज़ को यहाँ पर मिस कर दें। तो अभी हम यहाँ पर करते क्या हैं, इसमें यहाँ पर हम इनपुट कराते हैं Voltage, ठीक है। तो इसको देखने से आपको क्या फ़ायदा होगा कि कहीं ना कहीं पे आपको जो भी यहाँ पर Voltage का ज़रूरत पड़े तो उस तरीक़ा से आप इसको Voltage यहाँ से ले सकते हैं। तो अभी जैसा ये देखिए, ये मेरा पावर सप्लाई है, और यहाँ मल्टीमीटर पर आप दोस्तों यहाँ पर फोकस कीजिएगा। तो इससे जो है कि हम यहाँ पर इनपुट कराएंगे और प्रॉपर तरीक़ा से यहाँ पर देखेंगे। और देखिए जहाँ तक मेरा कोशिश यही रहता है कि आप लोग यहाँ पर वीडियो देख रहे हैं तो कुछ सीख सकें, कुछ समझ सकें, ठीक है। क्योंकि अगर वीडियो को स्किप कीजिएगा तो आपको कुछ भी नहीं सीखने के लिए मिलेगा और ना ही आप समझ सकते हैं। तो यहाँ भी देखिए, यहाँ से हम इसको 18 वोल्ट इनपुट आ रहा है, मेरा इसमें 18 वोल्ट आ रहा है। तो आप लोग यहाँ पर सभी लोग जानते हैं कि आईसी क्या काम करता है। तो सबसे पहले हम उसको दिखा देते हैं। तो उसके लिए जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये पिन इन होता है, ग्राउंड होता है, ये आउट होता है, ठीक है। तो इसको हम प्लस एक यहाँ पर, यहाँ पर प्लस ही इन होता है दोस्तों, माइनस नहीं इन होता है। तो यहाँ पर हमने यह दे दिया है प्लस, ठीक है। और माइनस हम यहाँ पर दे देते हैं क्योंकि जानते हैं ये बीच का जो है आपस में कनेक्ट होता है। अब इसमें हम Voltage चेक करेंगे दोस्तों। तो Voltage चेक करने के लिए ग्राउंड सभी लोग जानते हैं, तो ग्राउंड हम यहाँ पर दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पर कोशिश करते हैं दोस्तों कि आपको यहाँ पर अच्छे तरीक़ा से यहाँ पर समझाने का हम कोशिश करें। तो ये रहा मेरा एक प्रोब और यहाँ पर हम चेक करते हैं, तभी मेरा देखिए फाइव पॉइंट, ठीक है, थ्री यानी कि फाइव वोल्ट यहाँ पर Output कर रहा है। और यहाँ पर अगर हम चेक करें, ठीक है, तो देखिए पंद्रह से अठारह, अठारह वोल्ट के करीब यहाँ पर आ रहा है दोस्तों। यहाँ पर अगर हम देते हैं तो यहाँ देखिए फाइव वोल्ट आ रहा है। तो अब यहाँ पर करना क्या होगा, चलिए वो चीज़ हम यहाँ पर देखते हैं और सीखते हैं, समझते हैं। तो यहाँ पर करना क्या है वो आपको बताते हैं। पहले यहाँ पर जो है कि हम यहाँ पर डायबोर्ड पे यहाँ पर इसमें एक डायबोर्ड लगाएंगे, ठीक है। वैसे तो हमने यहाँ पर कनेक्ट करके रखा है कुछ ज़्यादा, इसलिए कनेक्ट करके रखा है कि ताकि यहाँ पर समय वेस्ट ना हो और यहाँ पर आपको अच्छे तरीक़ा से समझा भी सकें और इस पर लोड दे के भी देखें कि क्या ये लोड लेता भी है। तो चलिए अभी हम यहाँ पर जो है कि इसमें हम डायबोर्ड यहाँ पर सोल्ड करते हैं और देखते हैं, क्योंकि आप लोग जैसा कि सभी लोग जानते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है कि Voltage का मायने नहीं होता है जब तक अगर आपके पास एम्पियर ना हो, ठीक है। तो Voltage के साथ साथ एम्पियर को होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर एम्पियर नहीं है तो आप यहाँ पर कुछ भी नहीं चला सकते हैं। Voltage आप चाहे जितना ही बढ़ा लीजिए, एम्पियर होना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए हमने इसको इस तरह, इस तरीक़ा से यहाँ पर सोल्ड किया है। ये जो सिल्वर पट्टी है ये आगे की तरफ है और ये जो ब्लैक वाला पट्टी है ये पीछे की तरफ है, ठीक है। तो अभी चलिए इसमें हम इनपुट कराते हैं फिर से और देखते हैं। तो यहाँ हमने दे दिया और माइनस अब इसको हम यहाँ से देंगे, ठीक है, इस पर। तो अब यहाँ मल्टीमीटर को हम ऑन करते हैं और यहाँ पर इसका Output अब चेक कर लेते हैं। तो ग्राउंड जो मेरा रहेगा हम यहाँ से दे देते हैं, ये मेरा माइनस पॉइंट है, ठीक है। तो हम पहले यहाँ पे चेक कर लेते हैं।
तो अभी अभी देखिए वहाँ मीटर में कुछ Voltage यहाँ पर बढ़ चुका है, ठीक है। ये देखिए कुछ Voltage वहाँ पे बढ़ चुका है। तो अभी हम क्या करते हैं कि ये सारा डायबोर्ड यहाँ पर जो है हम जोड़ देते हैं, ठीक है। और उसके बाद एक एक करके हम यहाँ पर चेक कर लेंगे ताकि यहाँ पर ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो हम कुछ इस तरीक़ा से जोड़ लेते हैं, सारा सिल्वर पट्टी एक ही है। और दोस्तों डायबोर्ड का नंबर हम आपको बताना भूल गए, डायबोर्ड वही है चार हज़ार सात। वैसे आपको हम डिस्प्ले पे भी शो कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर हमने इसको इस तरीक़ा से जोड़ लिया है, जो कि सभी का सिल्वर पट्टी आगे से का साइड है, ठीक है, और पीछे का जो ब्लैक पट्टी है वो पीछे का साइड है। तो अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम इसको कनेक्ट करते हैं। इसको हम नीचे से पार कर लेते हैं ताकि आपको यहाँ पर देखने में और समझने में आसान हो। उसके बाद लोड के लिए हमने यहाँ पर ये रखा है, इसको हम Output में फाइव वोल्ट्स के भी जला के दिखाएंगे और आगे का भी दिखाएंगे कि क्या काम कर रहा है या फिर नहीं काम कर रहा है। तो यहाँ पर हम इसको कनेक्ट किया है और इसका माइनस दोस्तों हम यहीं से दे रहे हैं, ठीक है। और अभी देखते हैं इसका Output में कितना Voltage हमको यहाँ पर मिल रहा है। शायद आपको डिस्प्ले सही से नहीं दिखता होगा। ये देखिए सिक्स पॉइंट ट्वेंटी एट कुछ इस तरीक़ा से आ रहा है, ठीक है। तो चलिए एक पॉइंट और भी आगे बढ़ते हैं, आपको यहाँ पर दिखना चाहिए दोस्तों। अभी देखिए 92 के करीब चल गया है। तो एक पॉइंट और भी देखते हैं। और सबसे मेन बात इसका ये है कि हमको इसका Output में देखना है कि क्या मतलब सिर्फ Voltage है या फिर लोड भी कुछ लेता है। तो लोड देके भी देखेंगे दोस्तों इस पर। सबसे पहले Voltage को हम चेक करा देते हैं। देखिए अभी सेवन Voltage चले गया, सेवन वोल्ट भी पार कर गया है। तो एक डायोड हमने और भी जोड़ के रख के रखा है यहाँ पर, तो आगे कर लेते हैं, ठीक है। ये लास्ट है। अब देखते हैं कितना Output में दे रहा है। तो एट वोल्ट के करीब यहाँ पर दे रहा है, देख सकते हैं। वो थोड़ा मेरा यहाँ पर जो है कि कभी छोड़ रहा पकड़ रहा है, इसके कारण से ऐसे हो रहा है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आपने देखा कि एट वोल्ट के करीब ये दे रहा है। तो एट वोल्ट के करीब अगर दे रहा है ये तो काम भी करना चाहिए, ठीक है। बाई चांस अगर आप कभी इस तरीके से काम लेते हैं तो यहाँ पर काम भी करना चाहिए। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे इसका जो है कि, चलिए यहाँ पर हम इसको दे देते हैं डायरेक्ट, ठीक है, ये यहाँ पर। तो अभी क्या हो गया, ये सिर्फ फाइव वोल्ट ही Output करेगा, ठीक है, सिर्फ ये फाइव वोल्ट ही Output करेगा। तो चलिए फाइव वोल्ट से पहले इसको चला के देखते हैं, क्योंकि ये तो बारह वोल्ट का लाइट है। तो हम क्या कर रहे हैं, इसका जो प्लस पॉइंट है, क्योंकि हमको प्लस पॉइंट को यहाँ पर चेंज नहीं करना है दोस्तों, तो इसको यहाँ पर डायरेक्ट हम सोल्ड कर लेते हैं।
ठीक है, ताकि यहाँ पर अच्छे तरीक़ा से आपको एक एक करके यहाँ पर दिखा सकें। तो यहाँ से मेरा एक ग्राउंड ले रहे हैं, तो ये देखिए ये बिल्कुल भी नहीं जल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर टच करके देखते हैं, सॉरी दोस्तों कहीं पर भी नहीं जल रहा है, ठीक है। किस, क्योंकि यहाँ पर जो है कि इसको फाइव वोल्ट मिल रहा है अभी, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं यहाँ, ठीक है। और अब देखते हैं, तो थोड़ा सा इसको हम यहाँ पर लगा देते हैं, अब चेक करते हैं। तो अभी भी नहीं जल रहा है, Voltage तो हमने आपको चेक करा ही दिया था, नहीं जल रहा है। और भी थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं कहाँ पर जलता है, क्योंकि ये बारह वोल्ट का लाइट है, अभी भी नहीं जल रहा है दोस्तों। और एक आगे बढ़ते हैं, ठीक है, तो ये अभी भी नहीं जला। चलिए और एक आगे बढ़ते हैं, इसका बाद लास्ट है। तो यहाँ पर देखिए आप, लाइट बहुत ही हल्का सा ये जल रहा है, ठीक है, ये देखिए। लेकिन हाँ दोस्तों जल गया यहाँ पर, ठीक है। चलिए एक और भी आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं। तो देखिए, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि ये जो है प्रॉपर तरीक़ा से काम भी कर रहा है। कोई हीटिंग है कि नहीं वो भी चेक करते हैं। तो यहाँ पर कोई भी हीटिंग नहीं है दोस्तों। और ये बारह वोल्ट का लाइट है, जैसा कि आपने भी देखा। यहाँ पर जब इसको हमने ये कराया, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ देखिए ग्राउंड दे रहे हैं तो नहीं जल रहा है, यहाँ भी दे रहे हैं तो नहीं जल रहा है, और यहाँ भी दे रहे हैं तो नहीं जल रहा है, यहाँ भी नहीं जल रहा है, और यहाँ पे हल्का जलना शुरू हो गया और यहाँ पर जलना शुरू हो गया है, ठीक है। तो यानी कि ये दोस्तों इस तरीक़ा से ये काम करता है और काम कर भी रहा है, ठीक है। जो भी है आपके सामने है, यहाँ पर कोई भी हमने अलग से यहाँ पर कोई भी कनेक्शन नहीं किया है, ठीक है, जो भी है आपके सामने है। चलिए फिर से आपको इसका एक इनपुट हम चेक करा देते हैं, शायद आपको कोई डाउट हो। तो इसका इनपुट आप देख सकते हैं, देखिए अठारह वोल्ट हमने यहाँ पर दे करके रखा है, ठीक है। तो चलिए एक बार इनपुट को इसको डाउन करके देखते हैं कि अब ये किस तरीक़े से काम कर रहा है, क्योंकि अगर आप लोग को लगता होगा कि ये अट्ठारह वोल्ट है तो काम कर रहा होगा, शायद हो सकता है भाई, जो भी है चलिए आपके सामने रहेगा। अभी ये चौदह वोल्ट का करीब है, ठीक है, बारह चौदह कोई मायने नहीं रखता है। तो अभी देखते हैं कि क्या ये जलता भी है या नहीं जलता है। तो इधर तो जलेगा ही नहीं, वैसे भी नहीं जल रहा था, अब भी नहीं जलेगा, ठीक है। तो नहीं जल रहा है, ये जल रहा है दोस्तों, देखिए। तो जो भी डाउट है आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए इसका इनपुट और भी डाउन करते हैं, तो ये कुछ ज़्यादा डाउन हो गया दोस्तों। चलिए अब देखते हैं कि इनपुट कितना आ रहा है, ठीक है। ये देखिए बारह वोल्ट अब इनपुट हमने यहाँ पे कर रखे रखा है। तो अभी भी ये जो है कि ये देखिए तो इस वीडियो से आपको यहाँ पर क्या बनाना है, किस तरीक़ा से आप यूज कीजिएगा दोस्तों, वो तो आप ही जानिए, ठीक है। शायद हमने यहाँ पर बता दिया आपको, शायद किसी भी चीज़ में यहाँ पर काम में आ सके। बहुत सारे लोग ऐसा होता है जो मन में होता है सवाल, हम जो है कि बता नहीं पाते हैं, दे नहीं पाते हैं। चलिए जो भी आपका राय होगा यहाँ पर कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है कि अच्छा तरीका से काम कर रहा है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों हर तरीका का यहाँ पर वीडियो आपको मिलता रहता है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।